Hi guys, I am back. मैं Pooja Anjanikar आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत करती हूँ। बच्चों का homework एक जंग की तरह होता है। हर एक पेरेंट को जैसे ही बच्चा स्कूल से आता है सबसे पहला सवाल ये होता है कि आज homework क्या है। आजकल तो ऐसा हुआ है कि बच्चा घर आने से पहले ही पेरेंट्स को पता चल जाता है कि आज उनको क्या homework करवाना है अपने बच्चे को। तो एक जंग की तरह हो गया है कि अगर बच्चे ने homework नहीं किया तो पेरेंट्स का प्रेशर बढ़ जाता है, क्योंकि जो रेस होती है लाइफ की या जो कंपटीशन हम लगाते हैं, जहाँ पे हमें ऐसा लगता है कि हमारा बच्चा हमेशा अव्वल आना चाहिए, हम कभी-कभी बच्चों को homework कर लेते हैं या कभी-कभी हम बच्चों पे इतना प्रेशर डालते हैं कि homework किए बिना शायद से ना आपको नींद आएगी ना बच्चों को। तो ये homework के प्रेशर के कारण बहुत सारा गवर्नमेंट में ये बोला गया कि फर्स्ट टू सेकेंड homework नहीं दिया जाना चाहिए, homework ये वर्ड ही नहीं यूज़ करना चाहिए, होम असाइनमेंट होना चाहिए, वो भी प्रेशराइज नहीं करना चाहिए बच्चों को, बच्चों को स्ट्रेस हो जाता है, पेरेंट्स को स्ट्रेस हो जाता है। तो आज ये वीडियो उसी के लिए है। आज इस वीडियो के द्वारा पे आपको बताऊंगी कि आपके बच्चों को homework आपको इजी किस तरह करना है। पर वीडियो पे जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फॉलो करते रहिएगा। चलते हैं वीडियो की तरफ। जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि एक जंग की तरह होता है, बट अगर हम उसको थोड़ा सा समझदारी से ले और होशियारी से सोचे कि क्या है homework. Homework वो चीज़ होती है जो बच्चों को घर पे किया जाता है। नॉर्मल सी बात है कि जो घर पे बच्चा कर पाए आसानी से वो homework हो जाता है। अब स्कूल में जो पूरा टाइम सिखाया है उसको जाके रिवाइज़ करे बच्चा घर पे, इस हिसाब से homework दिया जाता है। पर आजकल के जो मॉडर्न जनरेशन के स्कूल्स है या जो कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट है, वहाँ पे homework बच्चे की क्षमता के हिसाब से homework होता है कभी-कभी या कभी नहीं होता है। तो जब homework बच्चों के क्षमता के अनुसार नहीं होता है तो पेरेंट्स को डिफ़िकल्टी हो जाती है कि ये homework हम किस तरह करें। जैसे प्रोजेक्ट बेस हो गया या किसी homework के ऊपर ऐसे बोल दिया गया कि आपको इसके ऊपर मार्क्स है, तो पेरेंट्स और डर जाते हैं कि homework जिस पे और मार्क्स है तो वो करना अनिवार्य हो जाता है, तो उस वक्त क्या करें। तो सबसे पहले आपको टीचर को बहुत अच्छे से समझना है। जिस भी सब्जेक्ट का homework जब आपके पास आता है, मैं एक एग्जांपल देती हूँ। अगर आपको इंग्लिश का homework आता है, अगर आपको पता है कि इंग्लिश की टीचर कैसी है और उसकी एक्सपेक्टेशंस क्या है, तो आप homework उसकी सोच के हिसाब से बना सकते हो। क्योंकि पेरेंट्स को हमेशा ये डर रहता है कि जो प्रोजेक्ट हमने किया है क्या वो एक्सेप्ट होगा। मुझे आज भी याद है बचपन में मुझे एक प्रोजेक्ट मिला था जहाँ पे मुझे शेडो बनाना था और वो मैं ज़िद कर रही थी अपने पेरेंट्स से कि मम्मा मुझे शेडो बना के दो। अब मेरी मम्मा को समझ में नहीं आ रहा था कि शेडो करना क्या होता है। हमें स्कूल में बताया गया था कि हमें किस तरह शेडो निकालना है, बट मेरी मम्मा को वो समझ में नहीं आया। उसी वक्त पे अगर मेरी मम्मा मेरी साइंस टीचर्स टीचर के जो थॉट प्रोसेस है उससे अगर अवेयर होती, उन्हें पता रहता कि वो किस तरह सोच रही है, उन्हें क्या चाहिए, ये क्लियरिटी अगर मिल जाती तो वो शायद डिफ़िकल्ट नहीं होता, बच्चे के मार्क्स के लिए भी प्रॉब्लम नहीं होता। आजकल तो काफ़ी आसान हो गया है कि पेरेंट डायरेक्ट टीचर को ही फ़ोन कर देता है। तो फर्स्ट स्टेप ये है कि आप समझ लो, टीचर से पहले देख लो। आजकल बहुत सारे स्कूल्स में डायरेक्ट वीडियो हो जाता है। कोई भी प्रोजेक्ट के लिए अगर आप प्रोजेक्ट कोई कर दिया गया है आपको या homework कोई दिया गया है तो आपको उसका सैम्पल भी दिया जाता है, तो वर्क और ईजी हो जाता है। सेकेंड स्टेप ये होता है कि आपको एक homework फ्रेंडली इन्वायरमेंट बनाना है। आपको ये देखना है कि homework बच्चे के लिए है, आपके लिए नहीं है। तो आपको हमेशा जब भी homework आता है तो आपके बच्चे को आपको अवेयर करवाना है कि बेटा ये आपको ये homework दिया है और इसको आपको आज करना है, तो उसके लिए आपको तैयारी करनी है। जैसे जंग पे जाने से पहले जो तैयारी होती है, वैसे homework करने से पहले बच्चे को तैयारी करके देना बहुत ज़रूरी है। चलो बच्चा जब बड़ा हो जाता है तो ऑटोमेटिकली वो अपनी तैयारी ज़रूर करता है, बट एक एनवायरनमेंट तो देना चाहिए ना। अगर अपने बच्चे को सीधा बोल दिया कि homework कर दो, तो क्या वो बच्चा ठीक से homework कर पाएगा या एफिशिएंसी आएगी उसके homework के लिए? तो इस चीज़ के लिए आपको थोड़ा सा अलर्ट होना पड़ेगा और homework के लिए एक एनवायरनमेंट बनाना पड़ेगा। तो मेरा फर्स्ट जो स्टेप था वो था कि आपको टीचर की थॉट प्रोसेस की जानकारी होनी चाहिए। सेकंड था कि आपको एनवायरनमेंट बनाना है homework के लिए, homework जहाँ पे बच्चा बैठ के करे ऐसा एनवायरनमेंट। थर्ड थिंग आ गई है, आपको एक फिक्स homework टाइम रखना है। अभी के टाइम में जैसे स्कूल का अगर दोपहर का स्केड्यूल है, समझो अगर मॉर्निंग ट्वेल्व ओ क्लॉक से फाइव ओ क्लॉक तक का स्कूल है, तो मॉर्निंग के आवर आप homework के लिए रखो। अगर मॉर्निंग में स्कूल है तो आफ्टरनून का आवर जब वो सो के फ्रेश होके निकलता है तब उसका टाइमिंग फिक्स रखो जहाँ पे वो homework करे, ताकि बच्चे को अपना स्केड्यूल पता रहे कि मुझे इस टाइम पे स्कूल जाना है, स्कूल से आने के बाद मुझे ये करना है, मुझे ये करने के बाद फिर मुझे homework करना है। जब उसके दिमाग में वो फिक्स रहेगा ना तो ऑटोमेटिकली उसको हैबिट पड़ जाएगी। जैसे जैसे डेज पास होते जाएगा तो उसको हैबिट पड़ती रहेगी और हैबिट पड़ने के बाद उसको पता चलेगा कि अभी मेरा ये homework का टाइम है। तो आपको जो बच्चों के पीछे ड्रामा करना पड़ता है कि homework कर लो बेटा, आपके उनके पीछे पड़ना पड़ता है, वो सब चीज़ें बंद हो जाएगी। बच्चा ऑटोमेटिकली उसके homework के टाइम पे वो homework करने बैठेगा ही।
तो ये आपको एक उस तरफ फॉलो करना है। थर्ड थिंग, जब बच्चे का एक फिक्स स्केड्यूल आपको बनाना है जहाँ पे बच्चा homework करने बैठे। फोर्थ थिंग हो जाता है बच्चे को प्लान करके देना है। जब भी homework करना होता है बच्चा भी कंफ्यूज रहता है कि इतना सारा homework वो एक साथ कैसे करे, और ऊपर से आप डर जाते हो कि टीचर क्या है इतना सारा homework एक साथ दे देती है, मैथ्स भी, इंग्लिश भी, साइंस भी, सोशल भी, सारा एक साथ करना है, how it is possible. तो जैसे एक होता है ना, जब मेहमान आते हैं तो किचन में हमें इतना सारा खाना पकाना होता है, तो हम क्या करते हैं, प्लानिंग करते हैं सबसे पहले कि कब से पहले मैं क्या बनाऊंगी, कुछ भी ऐसे उटपटंग से नहीं बनाते ना। तो वैसे बच्चों को भी प्लानिंग करके देनी कि पहले तुम कौन सा homework करोगे, उसके बाद तुम कौन सा homework करोगे। तो जब ये प्लान फिक्स रहेगा तो बच्चा भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा और आपको भी डर नहीं रहेगा, बच्चा भी सिस्टमेटिकली अपना homework कर पाएगा। तो ध्यान रखना कि बच्चे को homework करते वक्त उसको एक प्लान बना के देना है कि अगर मैथ्स को homework आपको पहले करना है, देखिए इसमें ऐसा भी हो सकता है जिस homework के लिए ज़्यादा लेजीनेस हो सकता है वो homework सबसे पहले करो। जहाँ पे आप एक्टिव होते हो, स्टार्टिंग ऑफ द टाइम आपने शुरू किए, समझो आपने एक घंटा रखा है homework के लिए, तो homework एक घंटे के पहले पंद्रह मिनट आपको जो डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट रहता है या जो सब्जेक्ट में आपको आलस आता है वो सब्जेक्ट का homework अगर आप सबसे पहले करोगे तो इजी लगेगा homework ख़त्म करने के लिए। हमेशा डिफ़िकल्ट पार्ट सबसे पहले कर लेने का और जो इजी वर्क, इजी काम होता है वो बाद के लिए रखने का, तो क्या हो जाता है बर्डन थोड़ा सा कम लगने लगता है। फिफ्थ थिंग है बच्चे को डिस्ट्रैक्शन से दूर रखना है। मतलब जब भी उसका homework का टाइम होता है तो आपको ये देखना है कि आसपास कहीं शोर ना हो। जैसे अगर बच्चा homework करने के लिए बैठा और बाहर बच्चे खेल रहे हैं, या homework करने बैठा है और हॉल में बैठ के आप लोग बहुत ज़ोर ज़ोर से बातें कर रहे हो, या आपका रिंगटोन बज रहा है, या आप गाने सुन रहे हो, और बच्चा उस वक्त क्या हो जाता है वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। और अगर उसके खेलने के वक्त ही अगर आपने उसका homework स्केड्यूल रखा तो वो कुछ भी homework करके निकल जाएगा, उसके homework जो किया है वो फ्रूटफुल नहीं होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप homework उसको करवाएं उस वक्त एनवायरनमेंट एकदम शांत दो और डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए। बच्चा जो homework जो लेकर आता है, पेरेंट्स को बड़ी जल्दी होती है कि बच्चे को homework ख़त्म कर दे, इसलिए बच्चा रह गया पीछे, पहले वो पेरेंट्स अपनी homework करना शुरू कर देते हैं और homework करने के बाद बहुत सारा लुक्स निकालते हैं कि यार स्कूल ऐसी है, टीचर ऐसा है, पता नहीं क्या homework दिया है। वो अपनी सोच के हिसाब से बच्चे को देखते हैं या अपने सोच के हिसाब से homework को देखते हैं।
homework बच्चे के लेवल का है तो बच्चे को करने दीजिए, भले वो डिफ़िकल्ट हो, आपको समझाना है बच्चे को, आपको हैंड होल्ड करना है। आपको ऐसा नहीं कि बच्चे का homework सारा कर देना है कि बच्चा सो गया और आप उसका homework कंप्लीट करके दे रहे हो। बहुत बार ऐसे नोटिस हुआ है कि बच्चे की बुक इनकम्प्लीट होती है तो पेरेंट्स लिखना शुरू कर देते हैं। मेरे वक्त भी ऐसा हुआ करता था। हमारे वक्त पे स्कूल में जब भी रिवीजन सेशंस होते थे या क्वेश्चन पेपर्स का सेशन, क्वेश्चन पेपर कभी बाहर लीक आउट नहीं होता था, तो हमारे स्कूल के बाहर बोर्ड लगा हुआ करता था, तो वहाँ पे सारे शीट्स लगा देते थे, रिवीजन की हो या homework हो या कुछ भी। तो मेरी पेरेंट्स जो होते थे वो फटाफट पंद्रह मिनट पहले आते थे स्कूल छूटने से पहले और बैठ के वो सारा लिख लेते थे और उसके बाद वो देख लेते थे कि क्या क्या homework करना है, और वही बगल अगल बगल के लेडीज़ के साथ बात करके वो फिक्स कर लेते थे कि भाई अच्छा ये homework इस तरह करना है। तो जब हम घर पे चले जाते थे, घर पे चले जाने के बाद ऐसे होता था कि बहुत टायर्ड होता था, कभी कुछ homework रह गया, कभी कभी कर लिया, कभी नहीं कर लिया। तो उस वक्त मेरी मम्मा बैठ के रात को homework करती थी। सो दैट इज़ अगेन मतलब वो अच्छा नहीं लगता कि बच्चे का वर्क आप कर रहे हो, क्या अपना वर्क आप बच्चे को देते हो करने के लिए? तो जो डिज़र्विंग है उस तरफ बच्चे को बच्चे का ही homework करने दीजिए। तो इसी से क्या होगा, उसकी नॉलेज गेन होगी और बच्चा सच्ची में कुछ सीखेगा। The homework will be fruitful. Seventh point ये है कि बच्चे को हमेशा मोटिवेट करते रहिए homework के लिए। अगर बच्चा लेज़ी बन रहा है या आपको एक्सक्यूज़ेस दे रहा है या बच्चा नहीं चाहता कि वो homework करे या अपने आप को थोड़ा सा डल महसूस कर रहा है, उस वक्त उसे मोटिवेशन दीजिए। उसे ऐसे बताइए कि बच्चा आप अगर homework करोगे तो देखो ऐसा हो जाएगा। Treat him as if that homework is important for him to do and it is easier for him to do. अगर उसको चैलेंजिंग या डिफ़िकल्ट बनाओगी या उसके सामने कुछ ऐसा बोलोगे जिससे उसको खुद ही ऐसा एहसास हो जाएगा, जब homework मम्मा को ही समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे कैसे समझ में आएगा, तो दिस इज़ ऑल्सो देयर ना। तो आप बच्चे के सामने जब भी कुछ भी बोलोगे तो बी अवेयर कि वो बच्चा सुन रहा है और इसी का ही फ़ायदा बच्चा उठाएगा। तो बच्चों के सामने homework को आप मोटिवेट कीजिए, प्रमोट कीजिए और उससे बोलिए कि homework करना ज़रूरी है। उससे क्या हो जाएगा, आपका बच्चा भी क्लास में सभी बच्चों के लेवल में आएगा। अगर आप भी बेफिक्र हो जाओगे homework के लिए तो आपका बच्चा भी बेफिक्र हो जाएगा और फिर आप स्ट्रगल करोगे कि इतने नंबर क्यों नहीं आए, बच्चा मेरा कुछ सीख नहीं रहा है, आप कंप्लेंट करते रहोगे। उससे अच्छा है सही वक्त पे सही डिसीजन करना, सही वक्त पे सही बातें करना। तो जब भी homework आपके पास आता है तो आपको बच्चे को इमीडिएटली बोलना है, अरे आज का homework तो काफ़ी इजी है, ये तो चुटकियों में तुम कर दोगे। तो वो मोटिवेट हो जाता है, तो उससे भी लगता है अरे वाह इतना आसान homework दिया है तो ये तो मैं अच्छे से कर लूँगा। तो उसको एक्साइटमेंट रहती है कि मैं homework कब करूँगा, भले वो प्रोजेक्ट हो या असाइनमेंट हो, आपको उसको एक्साइटेड रखना है, हमेशा मोटिवेटेड रखना।
आपको हमेशा बच्चे को एक एग्जाम्पल सेट करके देना है। जैसे पेरेंट्स क्या इमिट करता है बच्चा, टीचर का इमिट करता है बच्चा। अगर आप बच्चा homework कर रहा है उस वक्त अगर आप कुछ ऐसे मतलब कान में म्यूज़िक डाल के बैठ के सुन रहे हो या फ़ोन पे लगे हो या कुछ भी ऐसा कर रहे हो जिसको प्लेजेंट नहीं है, तो बच्चा भी वही सीखेगा। तो अगर आप बच्चा homework करते वक्त अगर आप कुछ पढ़ने के लिए बैठ जाए तो क्या हो जाएगा, बच्चे आपको देख के सीखेंगे। एक और एग्जांपल दूंगी, I give about my itself. हमारे जब एग्ज़ाम्स हुआ करते थे या हमारा जब homework हुआ करता था, मुझे आज भी याद है, जितने रात तक हम जगते थे उतनी रात तक हमारी मम्मा भी जगती थी। उसे बहुत नींद आती थी, पर फिर भी she used to be alert. मतलब सोचो, पूरा दिन काम करने के बाद भी रात को अगर एग्ज़ाम है तो she used to be with us till the time we are awake. तो बच्चे तभी पलते हैं जब हम भी उतनी मेहनत लेंगे, तो वैसे ही बच्चे सफल भी होते हैं। तो आपको भी एक रोल मॉडल बनना है बच्चे के लिए। आपको उसको बताना है कि तुम अकेले नहीं हो, मैं भी तुम्हारे साथ कर रही हूँ। तो उसको एक मोटिवेशन आता है और उसे ऐसा लगता है कि मैं भी कर सकता हूँ अगर मेरी मम्मा कर रही है तो। I am sorry to से कि मैं बार बार मम्मा का नाम ले रही हूँ, पर ये पापा की ज़िम्मेदारी भी ज़रूरी है कि अगर homework की ज़िम्मेदारी अगर पापा की हो या मम्मी की हो, पर करना ज़रूरी है। और उसको अगर सही ढंग से किया जाए तो आपका बच्चा ज़रूर सक्सेसफुल होगा और आप भी homework का प्रेशर नहीं ले पाएंगे। लाइक जिनको बहुत सीरियसनेस होती है homework करने के लिए, बाकी 90% बच्चे कुछ भी करके छोड़ देते हैं। और अगर आपने उसकी एक्नॉलेजमेंट नहीं की, बच्चे को पता होना चाहिए कि मेरा homework मम्मा चेक करेगी, इसीलिए उसे वो दे homework अच्छे से करना है, ये उसके दिमाग में रहेगा। और उसकी हैंडराइटिंग की तरफ आप ध्यान दोगे, उसके स्पेलिंग मिस्टेक्स की तरफ आप ध्यान दोगे, उसने कितना याद किया है उसकी तरफ ध्यान दोगे, उसने homework सही तरीके से किया है क्या नहीं। स्पेशली जो रिटर्न वर्क होता है, बच्चे एकदम स्क्रिबल करते हैं, उसकी तरफ आपको ध्यान देना है। कौन अगर रीडिंग का homework है, क्या उसने सही तरीके से रीड किया है, लर्निंग का homework है तो उसने सही तरीके से लर्न किया है। ये सारी जिम्मेदारी आपकी बन जाती है। एज अ parent आपको मॉनिटर करते रहना है कि आपका बच्चा किस तरह homework कर रहा है और उसने वो सक्सेसफुली किया है या नहीं है। उस वक्त आपको प्रेशर नहीं लेना है, अरे यार ये इसको लर्निंग नहीं हो रहा है, पता नहीं ये कैसे कर पाएगा। आपको वहाँ पे स्ट्रॉन्ग बन के, एक मोटिवेटर बन के आपको बच्चे को वो चीज़ें करवानी है। जैसे अगर बड़ा सा आंसर है और उसको याद नहीं हो रहा है तो आप क्या कर सकते हो, उसको ब्रेक करके दीजिए और आप उसके सामने खुद रीड कीजिए, खुद लर्न करने की कोशिश कीजिए। और तब अगर आप लर्न कर पा रहे हो तो बच्चा भी ऑटोमेटिकली लर्न करेगा। तो ये भी एक ट्रिक हो गई।
मान लो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि homework में बहुत दिक्कतें आती है, बहुत कठिनाइयाँ आती है, आप कितना भी कोशिश करो आपका बच्चा homework नहीं करता है। तो I suggest you कि आप जब भी ऐसा प्रॉब्लम होता है उसके टीचर से, उसके प्रिंसिपल से, उसके को क्लासमेट से, उसके साथ वाले क्लास में पढ़ने वाले बच्चों के पेरेंट्स से ज़रूर मिलिएगा। ऐसे बॉन्डिंग बना के रखने से आपको पता चलेगा कि आपके बच्चे के लाइफ में क्या चल रहा है, बच्चे के स्कूल में क्या चल रहा है। सिर्फ ट्यूशन पे भेज कर बच्चे सफल नहीं होते हैं। बच्चे को फैमिली का टच चाहिए, पेरेंट्स का टच चाहिए। लास्ट पॉइंट है, बच्चे को प्रेस करना मत भूलिएगा। जब उसने पूरा homework ख़त्म कर लिया, जब उसने आ, सब जो भी प्लान आपने दिया था उसको या जो भी उसका homework था, अगर उसने बहुत अच्छे से वो कर लिया तो उसको शाबाश बेटा ये बोलना ज़रूर कभी मत भूलिएगा, क्योंकि उससे बच्चा मोटिवेट होता है। अगर आप उसके homework को एक्नॉलेज नहीं करोगे, उसको प्रेज़ नहीं करोगे तो वो डल होते जाएगा और उसको ऐसा लगेगा कि मेरे homework को कोई सराह नहीं रहा है। और ये टीचर्स के लिए भी मेरी विनती है, अगर बच्चा homework करके आ रहा है वही बहुत बड़ी बात है, तो आप उसको एक्सेप्ट कीजिए। बच्चे को नेगेटिव मत बोलिए। अगर बच्चे को आप नेगेटिव बोलोगे उस वक्त बच्चा निराश हो जाता है और होप्स छोड़ देता है। बच्चा अगर होप्स छोड़ देगा तो कितनी भी कोशिश कर लो बच्चा homework नहीं करेगा। तो इसको ज़रूर याद रखिएगा। आखिर मैं इतना कहूँगी कि homework कोई इतना चैलेंजिंग या रॉकेट साइंस नहीं है। आप भी नहीं डरिएगा और बच्चों को भी मत डराइएगा। और homework के प्रति विरोध अगर करोगे तो आप ही को ही नुकसान होने वाला है, क्योंकि homework एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर टाइम टू टाइम अगर आप रिवाइज़ करोगे, टाइम टू टाइम अगर बच्चे को पढ़ने की हैबिट रहेगी तो उसको एग्ज़ाम के वक्त कोई डिफ़िकल्टी नहीं होगी, कोई दिक्कत उसे उस वक्त नहीं होगी। तो ये एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है जिसके थ्रू आप भी गए हो और हम भी गए हैं। तो इसको एक बहुत अच्छे सफल रूप से आप कीजिएगा। ये जो पॉइंट्स मैंने बताई है उसको ध्यान से आप समझिएगा और अगर आपको दिक्कत कोई आ रही है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा। मुझे ज़रूर लिख के भेजिएगा कि आने वाले टाइम में आपको कौन से टॉपिक्स के ऊपर वीडियो चाहिए, आप मुझसे क्या आशा करते हैं, कहीं पे फीडबैक दीजिए, सुधार करना चाहते हो। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे बहुत सारे दूसरे पेरेंटिंग वीडियोस हैं उसको भी ज़रूर देखिएगा। आशा करती हूँ मैं आपसे दोबारा ज़रूर मिलूँगी। Take care, bye bye.